एक समय की बात है, एक राजा अपने वज़ीर से बहुत नाराज़ हो गया। राजा ने उसे बहुत ऊँची मीनार के ऊपर कैद कर दिया। एक तरह से यह देखा जाए तो मृत्युदंड ही था। न उतने ऊपर तक कोई भोजन पहुँच सकता था और न ही उस गगनचुंबी मीनार से कूदकर भागने की कोई संभावना थी। जिस समय उसे ले जाया जा रहा था, लोगों ने देखा कि वो जरा सा भी चिंतित और दुखी नहीं है। हमेशा की तरह प्रसन्न है। उसकी पत्नी ने रोते हुए उसे विदा दी और पूछा, अजी तुम इतने प्रसन्न क्यों हो? उसने कहा, अगर रेशम का एक बहुत पतला सूत भी मेरे तक पहुँचाया जा सकेगा ना तो मैं आज़ाद हो जाऊँगा। क्या तुम यह काम कर पाओगी? पत्नी ने बहुत सोचा, पर इतनी ऊँची मीनार तक धागा पहुँचाने के कोई उपाय उसको समझ नहीं आया। उसने गाँव के एक समझदार माने जाने वाले व्यक्ति से पूछा। तो व्यक्ति ने कहा, भ्रंग नाम के कीड़े को पकड़ो, उसके पैर में रेशम के धागे को बाँध दो और उसकी मूंछ के बाल पर शहद की एक बूंद रखकर उसका मुँह चोटी की ओर करके मीनार पर छोड़ देना। उसी रात को ऐसा किया गया। वह कीड़ा शहद की गंध पाकर उसे पाने के लोभ में ऊपर की ओर चढ़ने लगा और आखिर उसने अपनी यात्रा पूरी कर ली। अब रेशम के धागे का एक छोर कैदी के हाथ में पहुँच गया। अब धीरे धीरे सूत की धागे से डोरी और डोरी से मोटी रस्सी बनती चली गई। उस रस्से के सहारे वज़ीर कैद से बाहर हो गया और वह अपने परिवार के साथ गाँव छोड़कर चला गया। खास बात यही है दोस्तों कि ज़िंदगी के अंधेरों तमाम उठापटक से बाहर निकलने के लिए रोशनी की एक किरण ही काफ़ी होती है।